नमस्कार, स्वागत है आप सभी का VK NEWS पर। मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। देश के मुखिया का काम होता है देश की जनता के साथ रहे, हर मुश्किल में उनके साथ रहे, लेकिन अफगान राष्ट्रपति भाग निकले। ऐसे में सवाल ये कि अब जनता जाए तो जाए कहां और किसके भरोसे रहे। क्या जनता ने ashraf gani को इसी दिन के लिए चुना था कि तालिबान का जब राज होगा तो वो देश छोड़कर भाग जाएंगे और अपनी आवाम को मरने के लिए छोड़ जाएंगे? पर वो गए कहां, ये भी एक सवाल है। इतनी गहमा गहमी के बीच एक रिपोर्ट सामने आई जो ये बताती है कि सत्ता के लालचियों को सिर्फ अपनी पड़ी है और किसी की नहीं। दरअसल तालिबान के डर से अफगान राष्ट्रपति ashraf gani भाग निकले। वो अपने साथ कैश से भरी 4 कारों और एक helicopter के साथ खिसक लिए। ये दावा एक न्यूज एजेंसी ने किया है। रॉयटर्स ने RIA और कुछ प्रत्यक्षदर्शियों के हवाले से ये कहा कि ashraf gani को कुछ पैसा छोड़कर ही जाना पड़ा क्योंकि वो उसे रख नहीं पा रहे थे। इस बारे में काबुल में रूसी दूतावास के प्रवक्ता निकिता ने कहा कि 4 कारें कैश से भरी हुई थी। इसके बाद उन्होंने कुछ रकम helicopter में रख दी। इसके बाद भी वो पूरा पैसा नहीं रख पाए और कुछ पैसे यूं ही छोड़कर निकल गए। रूसी दूतावास के प्रवक्ता ने ये बातें हवा हवाई नहीं की, बल्कि प्रत्यक्षदर्शी से मिली जानकारी के आधार पर ही ये बातें कही गई हैं। अब ऐसे में सवाल है कि ashraf gani कहां हैं, कहां के लिए निकल चुके हैं पैसों का झोला भरकर। हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी कि उनके विमान को तजाकिस्तान पर नहीं उतरने दिया गया। ऐसे में फिलहाल किसी को नहीं मालूम कि वो गए तो गए कहां। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा दावा भी किया जा रहा है कि वो ओमान पहुंच चुके हैं। ये भी कहा जा रहा है कि वो ओमान होते हुए अमेरिका जा सकते हैं। afghanistan से निकलने के ठीक पहले फेसबुक पर लिखी एक लंबी पोस्ट में ashraf gani ने कहा था कि वो देश में खून खराबे को रोकने के लिए ऐसा कर रहे हैं। गनी ने कहा था कि यदि वो वहां पर बने रहेंगे तो उनके समर्थक भी सड़कों पर आएंगे और तालिबान के हिंसक रवैये के चलते खून खराबा होगा। बता दें कि अमेरिकी सेना के लौटते ही तालिबान ने पूरे afghanistan पर कब्जा कर लिया। उन्होंने राष्ट्रपति भवन से लेकर कई सारे मीडिया चैनल्स पर भी अपना राज शुरू कर दिया। बाहर निकलने के लगभग सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। तालिबान ने मात्र 22 दिन में ही पूरे देश पर कब्जा जमा लिया है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए VK NEWS. नमस्कार।